दोस्तों हमने आस्मान से बिजली को गिरते हुए देखा है जब बरसात होती है या फिर तेजवा चलती है तो बहुत सारे काले बादल इकटा हो जाते हैं और बिजली चमकती है पर क्या आपने कभी सुना है कि जमीन से भी बिजली निकलती है और वो आस्मान की तरफ जाती है इसे वॉल्केनो लाइटनिंग कहते हैं पर ऐसा आपको हर एक जगा देखने को नहीं मिलता ये केवल उसी जगा होता है जहां पर जॉला मुकी होते हैं हमें इतना तो पता है कि जॉला मुकी में से धूल के बादल और लावा निकलता है ये एकदम सच है कि जॉला मुकी में बिजली बनती है ऐसा बहुत से लोगों ने अपने कैमरे में कैद किया है पहले तो विग्यानिकों को इसकी असली वज़े पता नहीं थी लेकिन बाद में शोद करने पर मालूम चला कि जब जॉला मुकी फटने पर अपने धूल के बादल छोड़ता है उन्ही धूल के बादल की वज़े से ये बिजली बनती है जब जॉला मुकी के धूल के अंदर मौजूद कंड एक दूसरे से टकराते है ये ठीक वैसे ही होता है जैसे आप किसी चीज को रगड़ते हो तो उसमसे एक बहुती छोटा बिजली का करन निकलता है ये बिजली अलग-अलग रंग की भी हो सकती है ये कभी तो आपको नीले रंग की दिखेगी या फिर बैंगनी रंग में जौला मुकी के अंदर ये बिजली दो जगों पे बनती है पहले तो ये बिजली जमीन पे बनती है जिस टाइम जौला मुकी फटता है जौला मुकी के ठीक उपर ये बिजली अलग-अलग रंगों में दिखती है और दूसी तरह से ये बिजली बनती है जब जॉलामुकी की धूल आस्मान में पहुंचती है जैसे ये धूल उपर जाती है ये ठंडी होती जाती है और जब ये धूल पानी से मिलती है तो ये बर्फ के कंड बना लेती है बर्फ के कंट जब आपस में टकराते हैं तो इनसे बिजली पैदा होती है ये तरीका वैसे ही काम करता है जैसे कि हम साधरन बादलो में देखते हैं बस इन दोनों में फर्क होता है कि जॉला मुखी वाली बिजली हमें जमीन से आस्मान में जाते विदिखती है और साधरन बादलों वाली बिजली हमें आसमान से जमीन पे गरती भी दिखती है